तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बिना आटा, बिना ब्रेड और बिना मैदे की एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही टेस्टी आलू का ऐसा नाश्ता लेकर आई हूँ जो बहुत ही चटपटा है और बिल्कुल नया है। तो इसे फ्रेंड्स आपको ज़रूर ट्राई करना है क्योंकि ये बहुत मज़े का लगता है। अब मैं इस रेसिपी को बनाने वाली हूँ और आप सभी के साथ ये शेयर करने वाली हूँ। आपको ये रेसिपी इतनी पसंद आएगी, आप देखते ही बनाओगे। तो सबसे पहले इसकी स्टफिंग बनाएँगे। तो गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद इसमें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई और दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक टुकड़ा अदरक का कद्दूकस करा हुआ और एक बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डाला है। अब प्याज को थोड़ा सा कलर आने तक भूनना है। जैसे ही ये हल्की सी ब्राउन हो जाएगी, फिर इसमें डालेंगे ये छः से सात बारीक कटे हुए किशमिश और छः से सात बारीक कटी हुई काजू। अब ये जैसे ही हल्की सी ब्राउन हो जाएगी, फिर इसमें डालेंगे ये फ्रोजन मटर। ये फ्रोजन मटर हैं, ये जल्दी से पक जाती हैं। अगर आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो आप इसको प्याज के साथ डालें। अब इन सभी चीज़ों को पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं ये दो बारीक कटे हुए टमाटर। और हाँ फ्रेंड्स, आपको मैं यहाँ पर याद दिलवा दूँ, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मैंने यहाँ पर लिया है स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसके साथ ही कुटी हुई लाल मिर्च और आधा चम्मच अमचूर पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। अब इन सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे पाँच मिनट के लिए ढक करके पकाएँगे धीमी आंच पर। पाँच मिनट के बाद दोस्तों देखिए, जो टमाटर का मॉइस्चर था उसी में ही ये अच्छे से पक चुका है और जो मटर हैं वो भी सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब इसमें ऐड करेंगे उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पर पाँच आलू को उबाल कर ठंडा करके मैश करके रखा है। जब भी आप ये नाश्ता बनाइएगा ना तो आप स्टफिंग इसी तरह से बनाइएगा। बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त बनती है और खाने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है और पाँच मिनट के लिए इसे पकाना है। अब इसमें डालेंगे कुछ धनिया के पत्ते और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब कर देंगे गैस की फ्लेम बंद। अब इसे ठंडा होने के लिए एक साइड रखना है, तब तक हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है कढ़ाई और इसमें डाला है दो कप पानी। तो आज हम इस रेसिपी में मैदा ना आटा कुछ भी यूज नहीं करेंगे। और इसी के साथ हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच तेल और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही ये गर्म हो जाएगा फिर इसमें हमें डालनी है एक कप सूजी। सूजी डालकर इसको लगातार चलाते हुए इसको पकाना है। बस पाँच से सात मिनट तक ये सूजी जल्दी से पक जाती है। और जो ये बैटर आपको पतला लग रहा है ना, तो ये जल्दी से गाढ़ा होने लगेगा। जो ये बैटर है यहाँ पर गाढ़ा होने लगा। अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम स्टफिंग की शेप बनाएँगे। तो यहाँ पर मैंने हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लिया है और फिर एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग ली है, फिर इसे स्क्वायर शेप दे दी है। आप चाहें तो इसको कोई भी शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं इस नाश्ते को दो तरह से आपको बनाना बताऊंगी। तो इसी तरह से स्क्वायर शेप बना करके एक साइड में इनको रख लेना है। अब हम सूजी को देखेंगे। अब एक बड़े से बर्तन में ले लेना थोड़ा सा तेल और जो हमने सूजी को बना करके रखा था ना,
अब हाथों पर थोड़ा सा तेल लगाकर इसको रोटी के आटे के जैसा सॉफ्ट बना लेंगे। तो अब मैंने यहाँ पर लिया है ये प्लास्टिक का पेपर जो हर घर में मिल जाता है। अब इस पेपर पर थोड़ा सा तेल लगाना है। आज हम इस नाश्ते को बिल्कुल भी नहीं बेलेंगे और क्विक बना करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पर लेना एक सूजी का बोल और इसे पेपर से कवर करना है। अब प्लेट या ढक्कन से इसे प्रेस कर देना है और फिर इसके बीच में आलू वाला स्क्वायर इसमें रखना है और फिर इसको चारों तरफ से फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पर मैं आपको एक दूसरा तरीका भी दिखा रही हूँ। और यहाँ पर एक सूजी का बोल लेना है और इसको हाथ से पूरे के जितना प्रेस कर देना है और इसके बीच में वो आलू वाले स्क्वायर रखना है और चारों तरफ से इसको फोल्ड कर देना है। अब हम इसे राउंड राउंड घुमाएंगे जैसे कचौरी बनाते हैं ना। मैंने आपको इस नाश्ते को बनाने के लिए तीन तरीके बताए हैं, आपको जो इजी लगे आप वो तरीके से आप नाश्ता बना सकते हैं।
तो यहाँ पर देखिए ये स्क्वायर बन चुके हैं और इसी के साथ ही मैंने ये बॉल भी बनाए हैं। तो अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तेल को अब हमें अच्छे से गर्म कर लेना है और इन्हें अच्छा क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो चलिए दोस्तों, ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और इसी तरह से बाकी का नाश्ता भी फ्राई करना है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देख लिया ना दोस्तों, कितना आसान और कितना शानदार तरीका है और बहुत ही नया तरीका है। इसे आप जरूर घर पर बनाइएगा। और मैं अब इसको कट करके दिखाऊंगी कि ये अंदर से कैसे दिखता है और कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी होता है।